Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ लेकर आया हूँ दो बेस्ट पेनी स्टॉक जो कि हाई पोटेंशियल वाले हैं। तो गाइस इसमें काफ़ी सारे जो है क्लियर सिनेरियो नज़र आ रहे हैं कि यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए या फिर नहीं, और इसकी फंडामेंटल्स भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या सिनेरियो इसमें रहा है, क्या फंडामेंटल्स हैं। तो गाइस मैं इस स्टॉक में आज जो है आपके साथ बाई सेल का कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा, आपको अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करना है। मैं आपको बस ये डाउट्स क्लियर कर दूंगा कि हाँ आपको कब बाई करनी चाहिए या फिर नहीं। अगर आपको कोई और डाउट्स रहे तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और गाइस इस तरह के स्टॉक्स रेगुलर आपको पाने हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरह से मैंने यहाँ ज्वाइनिंग के लिए इस वीडियो में लिंक दे रखा है, आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आप पर्सनल के लिए चैटिंग चाहते हैं तो मैं यहाँ पे व्हाट्सएप का भी नंबर ऐड कर दूंगा, आप वहाँ से पर्सनल चैटिंग कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन से स्टॉक्स हैं और इसके फंडामेंटल्स क्या रहे हैं, ये सारी डिटेल्स डिस्कस करते हैं। तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, उस स्टॉक का नाम है गैलेक्टिको कॉर्पोरेट सर्विसेज लिमिटेड। आप देख सकते हैं ये ट्रेडिंग कर रहा है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि 4.44 रुपीज़ पे ट्रेडिंग कर रहा है। इसने अभी जो है बनाई है 0.23% से ये पॉजिटिव रहा है। ये बीएसई में ट्रेड करता है और इस स्टॉक की मार्केट कैप आप देख सकते हैं 66.1 करोड़ की मार्केट कैप नजर आ रही है। तो गाइस अगर इसकी इनकॉर्पोरेट की बात करें तो ये कंपनी जो है 2015 में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी। और इसकी अगर आगे बढ़ते हुए इस स्टॉक की 52 वीक हाई की बात करें तो 15.5 का रहा है और 52 वीक लो की बात करें तो 3.25 का देखने को मिल रहा है। इस स्टॉक की स्टॉक पी देखेगा तो 7.72 की, और अगर इंडस्ट्री पी से कंपेयर करें तो 24.5 की जो है इससे काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक देखने को मिल रहा है। तो गाइस काफ़ी अच्छी प्राइस पे स्टॉक अवेलेबल है। स्टॉक की आर ओ सी की बात करें गाइस तो 37.8% की, आर ओ ई देखें तो 38.4% की, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें गाइस तो 56.8% की, एफ आई होल्डिंग नहीं देखने को मिल रही और फिलहाल डी आई होल्डिंग भी 0% नज़र आ रही है। और रिटेल इन्वेस्टर आप देख सकते हैं यानी कि पब्लिक होल्डिंग जो कि 43.2% की देखने को मिल रही है। इस कंपनी की अगर डेट की बात करें गाइस तो 10.5 करोड़ की डेट नज़र आ रही है। कंपनी के पास लगभग 1 करोड़ रुपए अवेलेबल हैं। डिविडेंड की बात करें गाइस तो पिछले लास्ट ईयर इसने कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं की थी और अभी भी ये कंपनी कोई डिविडेंड नहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन गाइस जिस तरह से इसकी प्राइस अभी ट्रेड कर रही है और जिस तरह से इसका टारगेट है उस तरह से आने वाले समय में इसमें काफ़ी अच्छी डिविडेंड भी देखने को मिल सकती है। कंपनी की प्लस परसेंटेज की बात करें गाइस तो 0% का नज़र आ रहा है, यानी कि कंपनी की कोई भी शेयर गिरवी नहीं देखने को मिल रही है। कंपनी प्रॉफिटेबल की बात करें गाइस तो प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हैं 142% की जो है प्रॉफिट ग्रोथ भी देखने को मिल रही है। सेल्स ग्रोथ जो है 66.4% की नज़र आ रही है। तो इस कंपनी काफ़ी हद तक बेटर निकल कर आ रहा है। इसकी अगर फंडामेंटल कहें तो काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। तो आइए देखते हैं चार्ट पे इसका क्या सिनेरियो रहा है, क्या इस स्टॉक में बन रहे हैं पोटेंशियल।
तो गाइस आप देख सकते हैं जब ये मार्केट लिस्ट, लिस्ट हुई थी तब ये काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा था और काफ़ी समय तक इधर ये ट्रेड किया, लगभग दो साल के आसपास इसने ट्रेड किया फोर रुपीज़ के अंडर में। और उसके बाद इसमें, इसमें जो मूवमेंट आई 2022 के बाद काफ़ी ऊपर तक गया और टारगेट लगभग आई इसने, वेट अ मिनट, हाँ लगभग इसने नाइन्टी रुपीज़ तक का टारगेट बनाया, यानी कि हाई बनाया। उसके बाद फिर से इसमें गिरावट दिखी और काफ़ी नीचे तक ये स्टॉक दिखा और वापस से जो प्राइस पे ट्रेड कर रहा था वापस से अभी ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी कि काफ़ी सस्ते प्राइस पे स्टॉक अवेलेबल है और अपनी बाइंग प्राइस पे अभी अवेलेबल है। तो गाइस इसमें अगर बाइंग की जा सकती है, बात करें इसमें मूवमेंट के बाद बन रहे रेसिस्टेंस की, तो गाइस एक ट्वेंटी रुपीज़ का एक टारगेट आप छोटा ले सकते हैं अगर इधर से मूवमेंट करना शुरू करता है तो। तो गाइस यहाँ के बाद अगर ये ब्रेक करता है तो एक बड़ी टारगेट आपके हाथ लग सकती है। तो गाइस फिलहाल आप छोटी टारगेट लेकर चल सकते हैं और उसके बाद एक बड़ी टारगेट आपके हाथ लग सकती है। तो आपको यहाँ पे फोकस बना के रखना चाहिए, काफ़ी अच्छी स्टॉक नज़र आ रही है और फंडामेंटल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग इस स्टॉक की देखने को मिल रही है। चलिए सेकेंड स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस सेकेंड स्टॉक की बात करें तो उसका नाम है सी कोस्ट शिपिंग सर्विसेज लिमिटेड। अगर इसकी बात करेगा इस प्राइस की तो three point one eight rupees पर ट्रेड कर रहा है, minus two point four five percent से इसमें आज गिरावट देखने को मिली है। ये स्टॉक बी एस ई में ट्रेड करता है। ये इनकॉर्पोरेट हुई 2005 में, यानी कि 2005 ईस्वी में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी। मार्केट कैप की बात करें तो इस कंपनी की मार्केट कैप 171 करोड़ रुपीज़ है। 52 वीक अंडर हाई की बात करें तो 8.48 रुपीज़ की, 52 वीक अंडर लो की बात करें तो 2.41 की देखने को मिल रही है। स्टॉक पी की बात करें तो इसकी 8.53 की नज़र आ रही है। इंडस्ट्री पी देखें तो 11.2 की, जो कि इससे अंडर वैल्यूड स्टॉक नज़र आ रहा है, यानी कि काफ़ी बेटर स्टॉक देखने को मिल रही है। आर ओ सी की बात करें तो 38.4 परसेंट की, आर ओ ई देखें तो 36.1 परसेंट की, जो कि काफ़ी बेटर नज़र आ रही है और अच्छी मानी जाती है। ये फिलहाल स्टॉक कोई डिविडेंड आपको प्रोवाइड नहीं करा रही। होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर प्रमोटर्स होल्डिंग आपको थोड़ी कम नज़र आ रही है 27.8 परसेंट की। और फिलहाल आगे देखें तो पब्लिक होल्डिंग 72.2 परसेंट की देखने को मिल रही है। तो गाइस यहाँ पे जो है प्रमोटर्स होल्डिंग की वजह से अगर कहें तो थोड़ी रिस्की बन सकती है, लेकिन गाइस इसमें अगर बाइंग करें तो एक बेटर प्रॉफिट भी आपके हाथ लग सकती है। तो आपको यहाँ पे फोकस बना कर रखना होगा और इसे आप वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें और इसे वॉच करते रहें। जैसे ही मौका मिलती है आप इसमें एक बेटर प्रॉफिट बना सकते हैं बाइंग के बाद। इस स्टॉक की अगर डेथ की बात करें गाइस तो आप देख सकते हैं 25.2 करोड़ की डेथ अवेलेबल है। और बात करेगा इस कंपनी की डिविडेंड की तो इसने पिछले लास्ट ईयर कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं की थी। कंपनी की प्लेस परसेंटेज देखें तो जीरो परसेंट की नज़र आ रही है। कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं 54.8 परसेंट की और सेल्स ग्रोथ 68.1 परसेंट की नज़र आ रही है। तो आइए देखते हैं चार्ट पे इसका क्या सिनेरियो बन रहा है।
तो गाइस अगर चार्ट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो इसका चार्ट लगा रखा है, मंथली चार्ट में आपके साथ डिस्कस करता हूँ हमेशा। और आप देख सकते हैं कि ये अपने सपोर्ट से थोड़ा ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, यानी कि सपोर्ट आने के बाद इसमें मूवमेंट देखिए थोड़ा ऊपर गया, नीचे आया, लेकिन वापस सपोर्ट ना आने के बजाय उसके पहले से ही ये मूवमेंट फिर से बनाना शुरू कर रहा है। तो गाइज एक टारगेट आप पाँच रुपये तक का रख सकते हैं, छोटा क्वान्टिटी के साथ स्टार्टिंग इंटर करें तो ज़्यादा बेटर होगा। आप पाँच रुपये तक का रख सकते हैं। अगर इधर से निकलता है तो गाइस लगभग twenty two point five zero का जो एक रेसिस्टेंस नज़र आ रहा है, टारगेट नज़र आ रहा है, यहाँ तक भी एक बड़ी टारगेट आपके हाथ लग सकती है। तो गाइस कंफर्मेशन के तौर पे आप फाइव रुपीज़ तक का वेट करें, छोटी क्वांटिटी के साथ एंटर करें तो ज़्यादा बेटर होगा। और इसके बाद निकलता है तो एक बड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं बड़े टारगेट के लिए। तो गाइस काफ़ी अच्छी स्टॉक निकल कर आ रही है। स्टार्टिंग में काफ़ी ऊपर तक गया था, लगातार गिरावट के बाद इसमें वापस से अपनी नीचे का सपोर्ट इसका टच किया और मूवमेंट शुरू कर रही है। तो इसमें बाइंग की जा सकती है, बड़ी प्रॉफिट बनाई जा सकती है। तो गाइस आपको इसे वॉच लिस्ट में ऐड करके रखना होगा और अगर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस तरह के स्टॉक्स मैं आपके साथ रेगुलर डिस्कस करता हूं, तो आप हमारे चैनल को विजिट करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.